अगर आप चिकन में quick starter खाना चाहते हैं तो ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। सो हेलो फूडीज़, मैं Saba Firoz Shaikh and welcome to Saba's Kitchen. आज इस वीडियो में मैं बना रही हूँ butter garlic chicken ki recipe जो कि बहुत ही ईजीली झटपट बन जाती है। तो फिर आइए बनाते हैं butter garlic chicken. लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर अब तक के आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास ही में दिए हुए बेल आइकन पर भी क्लिक करें, जिससे कि आपको मेरे आने वाले हर नए वीडियोस की जानकारी नोटिफिकेशन द्वारा मिलती रहेंगी। Butter garlic chicken बनाने के लिए मैंने लिया है बोनलेस चिकन और जैसे कि आप देखिए चिकन के मैंने छोटे बाइट साइज़ के पीसेस रखे हैं और मैंने हाफ के जी चिकन लिया है। बट आप अपने खाने के हिसाब से चिकन की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। और चिकन को अच्छे से वॉश करके एक्स्ट्रा पानी जितना हो चिकन में से निकालना मत भूलना। चलो अब चिकन में डाल देते हैं नमक। तो ये मैंने वन फोर टी स्पून नमक डाला है क्योंकि मैं सॉल्टेड बटर यूज़ करूँगी, इसलिए नमक मैंने कम ही ऐड किया है। और अब इसमें डाल दें एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर। चिकन में केवल नमक और काली मिर्च डालकर अच्छे से मिक्स कर लें, लेकिन अगर आपको गार्लिक की फ्लेवर थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग चाहिए तो इसी में आप थोड़ा सा गार्लिक पेस्ट या फिर गार्लिक पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। खैर, मैं सिर्फ नमक और काली मिर्च पाउडर मिलाकर इसे आधे घंटे के लिए साइड में रख दूंगी और फिर ठीक तीस मिनट बाद हम इसमें दो बड़ा चम्मच मैदा डालकर मिला लेंगे। मैदे को अच्छे से मिला लेंगे चिकन में। चिकन के हर एक पीसेस पर मैदा अच्छे से कोट हो जाना चाहिए, इस बात का ख्याल रखें, क्योंकि इसी मैदे की कोटिंग से हम जब चिकन को फ्राई करेंगे तो चिकन पर अच्छी सी क्रिस्पी लेयर बनेगी। तो कुछ इस तरह से चिकन मैंने मैदे से बढ़िया से कोट कर लिया। चलें अब इस चिकन को कर लेते हैं हम फ्राई। देखिए चिकन को मैं डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ, इसे मैं थोड़े से तेल में ही फ्राई करूँगी। तो कढ़ाई में ये मैंने छः से सात बड़ा चम्मच करीब तेल गरम कर लिया है। जितने चिकन के पीसेस कढ़ाई में एक बार में आते हों बैचेस में, उतना ही चिकन फ्राई करें। और क्योंकि मैं चिकन के पीसेस धीमी आंच पर फ्राई कर रही हूँ तो धीमी आंच पर मुझे बारह से पंद्रह मिनट लग गया इसे इस तरह से गोल्डन ब्राउन फ्राई करने के लिए। वो क्या है ना, धीमी आंच पर हमारा चिकन बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाता है, अंदर तक के वेल कुक्ड हो जाता है। तो इसीलिए धीमी आंच पर चिकन को पकाएं जब तक कि आपका चिकन इस तरह से गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है। और जैसे ही चिकन गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो इसे हम निकाल लेंगे ऐसे ही किसी बर्तन में और फिर रख देंगे इसे साइड में। अब उसके बाद सेम कढ़ाई में छः सात बड़ा चम्मच बटर डाल दें। I know आप सोच रहे होंगे भाई ये तो दूसरा पैन है। देखिए क्या होता है ना कभी-कभी कि वीडियो शूट के बीच में ही यूज़ कर रहे हैं बर्तन में ही कुछ ना कुछ पकाने में आ जाता है। मेरी बेटी को लगी थी भूख, तो मैंने जिस कढ़ाई में चिकन फ्राई किया उसी में मैंने उसे फ्राइड राइस इमीडिएटली बना कर दे दिया, जो कि बहुत ही अमेजिंग बना था। तो खैर कोई नहीं, दूसरे पैन में मैंने गरम कर लिया है छः सात बड़ा चम्मच करीब बटर।
तो जैसे कि आप देखिए बटर मेल्ट हो चुका है और बटर के मेल्ट होते ही मैं इसमें फ्राई कर लूँगी एक बड़ा जवा लहसुन का एकदम बारीक चॉप करके मैंने इसे रखा था और अब इसे मैं फ्राई कर लूँगी एक दो मिनट के लिए धीमी आंच पर लगातार सौटे करते हुए इसे फ्राई करें। इसे बहुत ज़्यादा हम डार्क ब्राउन नहीं करेंगे, बस जैसे ही ये स्लाइटली ब्राउन हो जाएंगे तभी इसमें हम आधा बड़ा चम्मच मैदा डाल देंगे। देखिए मैदे से हम बहुत ही अच्छा सॉसी सा क्रीमी सा टेक्सचर बनाएंगे। तो मैदे को पहले तीन चार मिनट के लिए धीमी आंच पर ही फ्राई कर लें। लगातार इस तरह से चम्मच से चलाते हुए इसे फ्राई करें एंड मेक श्योर मैदा बटर के साथ पूरी तरह से घुल जाना चाहिए, मैदे में बिल्कुल भी लम्स ना रहने पाए। तो आप भी ना इसे कुछ इस तरीके से मिलाते हुए दो तीन मिनट के लिए धीमी आंच पर ही फ्राई करें, जिससे कि मैदे का कच्चापन भी दूर हो जाएगा। तो मैंने मैदे को फ्राई कर लिया है धीमी आंच पर तीन चार मिनट के लिए। चले मैदे को फ्राई करने के बाद अब इसमें आधा कप यानी कि हंड्रेड एम एल करीब पानी डाल देंगे। पानी के बदले आप चाहें तो चिकन स्टॉक भी डालकर मिला सकते हैं, टेस्ट उससे और अच्छा आएगा, लेकिन मैं quick recipe बना रही हूँ इसीलिए पानी मैंने डालकर मिला लिया। और अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल दें। देखिए भाई मैंने तो यूज़ किया है सॉल्टेड बटर और जो फ्राइड चिकन है उसमें भी नमक एडेड है, इसलिए नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। और फिर इसके साथ ऐड कर लीजिए हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर और वन टीस्पून करीब डाल दीजिए रेड चिली फ्लेक्स। और हाँ, after all choice is absolutely yours, so spices आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। मतलब कि आप इसमें ऑरिगेनो और पिज़्ज़ा मिक्स भी डालकर मिला सकते हैं। बस इस बात का ध्यान रखिए जब आप स्पाइसेस डालें तो फ्लेम को धीमा ही रखें, क्योंकि मैदे की वजह से टेक्सचर बहुत ही जल्दी स्टिकी क्रीमी फॉर्म में आना शुरू हो जाएगा। जैसा कि आप देखें कुछ ही सेकेंड्स में मेरा जो मैदा है वो थोड़ा सा शाइन करने लगा है, मतलब कि गाढ़ा नहीं हुआ ये बिल्कुल भी। तो ठीक इसी पॉइंट पर हम इसमें ऐड कर लेंगे हमारा फ्राई किया हुआ चिकन। फ्लेम को हम धीमा ही रखेंगे और धीमी आंच पर हम चिकन को अच्छे से मिलाते हुए पका लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। करीब दो तीन मिनट में ही butter garlic chicken आपको कुछ ऐसा ड्राई सा दिखने लगेगा, मतलब कि जो हमने मैदा डालकर सॉस जैसा बनाया था वो चिकन पर अच्छे से कोट हो जाएगा और चिकन हमारा क्रिस्पी, जूसी और पहले से बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल हो जाएगा। आइए इसे और फ्लेवरफुल बनाते हैं और फ्लेवरफुल बनाने के लिए इसमें मैं क्या ऐड कर रही हूँ, ये देखिए बारीक कटी हुई हरे धने की पत्तियाँ। अगर आप हरे धने की पत्तियाँ ऐड नहीं करना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा स्प्रिंग ऑनियन भी डालकर मिला सकते हैं। After all choice is absolutely yours. और क्योंकि butter garlic chicken आप मेरा देख सकते हैं सॉस से बिल्कुल ही आ, कोट हो चुका है, कंबाइन हो चुका है, सॉस और चिकन बढ़िया से मिक्स हो चुके हैं, तो ये और ज़्यादा ड्राई ना हो जाए इसलिए गैस को कर दे बंद। और फिर फाइनली आप चाहें तो इसमें टैंगी फ्लेवर के लिए नींबू का रस निचोड़ कर डाल दें। देखिए नींबू का रस टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं, लेकिन लेमन जूस से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसलिए मैंने ऐड कर लिया और मिला लिया है। तो ये फाइनली हमारा butter garlic chicken बनकर हो गया है तैयार। इसे आप स्टार्टर के तौर पर गर्मा गर्म सर्व करें। ट्रस्ट मी, एक एक बाइट में आपको butter, garlic, black pepper, lemon juice, इतने सारे फ्लेवर्स मुंह में घुल जाएंगे।
आप इसे खाते ही चले जाएंगे, पेट भर जाएगा आपका, लेकिन टेस्ट इस डिश का इतना औसम है ना कि पूछिए मत, मन इसे खाते हुए बिल्कुल नहीं भरेगा। तो आज ही बनाइए ये रेसिपी और कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी मुझे कमेंट में बताइएगा ज़रूर। रेसिपी अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास ही में दिए हुए बेल आइकन पर भी क्लिक करें जिसके आपको मेरे आने वाले हर नए वीडियोस की जानकारी नोटिफिकेशन द्वारा मिलती रहेंगी। So thank you so much for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो पर ऐसी ही मज़ेदार चटपटी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.